तो दोस्तों, स्वागत है हमारे YouTube channel Sahil mark में। तो गाइस, आज की वीडियो में आप लोग को बताने वाला हूं कि कैसे जो है आप सात दिन में date of birth limit cross को अपडेट करा सकते हैं गाइस। जी गाइस, मैं आप लोग को ये बताने वाला हूं कि डेट ऑफ बर्थ को सात दिनों में कैसे अपडेट करा सकते हैं, उसके लिए क्या-क्या डॉक्यूमेंट लगेगा और कितना जो है पेमेंट लगेगा, ठीक है। ये वीडियो जो है सिर्फ अर्जेंट वालों के लिए जो है मैंने बनाया है, ठीक है। अगर आपका अर्जेंट नहीं है फिर भी ये वीडियो देख लो, ताकि अगर आपको अर्जेंट पड़ता है तो ये डॉक्यूमेंट जो है आप हमें भेज के जो है सेवन डेज से टेन डेज के अंदर में जो है अपना डेट ऑफ बर्थ को अपडेट करा सकते हैं गाइस, ठीक है। तो इस वीडियो में आप लोग को फुल डिटेल देने वाला हूं, उसके लिए आप लोग को क्या-क्या डॉक्यूमेंट जो है देना है, क्या-क्या डॉक्यूमेंट नहीं देना है गाइस, ठीक है। तो इस वीडियो में बताने से पहले अगर हमारे यूट्यूब चैनल पर नया है तो प्लीज़ जरूर चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को ऑन कर ले। अगर हमारे यूट्यूब चैनल पर नए आए हैं और इस वीडियो को देख रहे हैं तो प्लीज़ आपसे रिक्वेस्ट है कि इस चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लें, क्योंकि आधार से जुड़े हर तरह की जानकारी आप लोगों को हमारे यूट्यूब चैनल से दिया जाता है गाइस, ठीक है। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। देखो गाइस, अगर आपका डेट ऑफ बर्थ जो है लिमिट क्रॉस है, आप उसको अपडेट करवाना चाहते हैं तो सिंपल सा स्टेप जो है मैं आप लोग को बताते रहता हूं कि आप जो है मेल के जरिए से डेट ऑफ बर्थ को अपडेट करा सकते हैं बहुत ही आसान तरीका से, ठीक है। बहुत सारे लोग मेल करके डेट ऑफ बर्थ को जो है अपडेट करा लेते हैं और बहुत सारे लोगों को जो है अपडेट हो भी जाता है, लेकिन बहुत सारे लोग जो हैं जिनका अपडेट नहीं हो, हो पाता है क्योंकि उनका जो है डॉक्यूमेंट में प्रॉब्लम रहता है और मेल करने में जैसे जो है प्रॉब्लम हो जाता है उनको, जैसे मेल करने में भी अगर गलत कर देते हैं आप लोग तो उसमें भी जो है आप लोगों का अपडेट नहीं होता है, ठीक है। तो इसी को क्लियर करने वाला हूं। पहले मैं आप लोग को बता दूं कि अर्जेंट वालों के लिए जो है क्या-क्या डॉक्यूमेंट लगेगा और इसमें जो है गाइस फुल स्टेप से मैं बताऊंगी कि पेमेंट का क्या सीन है, कैसे आप लोग को करना है, ठीक है। तो चलिए मैं आप लोग को पहले सिंपल सा स्टेप बता देता हूं जो मेल से आप लोग अपडेट करा सकते हैं, ठीक है। कहता हूं देखो, मेल से अगर अपडेट कराना है, आपके पास पेमेंट की दिक्कत है, ठीक है, या आपके पास दो महीने चार महीना टाइम है, तो आप जो है सिर्फ मेल करके रीजनल ऑफिस को डेट ऑफ बर्थ को अपडेट करा सकते हैं गाइस। उसके लिए आपके सबसे उसके लिए सबसे पहले आपका जो है बर्थ सर्टिफिकेट होना चाहिए ओरिजिनल, ठीक है। वो आप किसी भी स्टेट से हैं तो वहां से आप जो है बर्थ सर्टिफिकेट बर्थ सर्टिफिकेट को जो है ओरिजिनल बनवा लीजिए। बनवाने के बाद से जो है आपको रीजनल ऑफिस जो है जाना है, अपॉइंटमेंट लेके पचास रुपये अपॉइंटमेंट के फीस लगते हैं। आप अपने नियर बाई जो है इनरोलमेंट सेंटर होते हैं उसके अपॉइंटमेंट ले लीजिए और वहाँ पे जाने के बाद से जो है एक सेल्फ डिक्लेरेशन फॉर्म होता है जो यू I D I की तरफ से इस फॉर्म को लॉन्च किया गया है ओनली लिमिट क्रॉस को अपडेट कराने के लिए, जो date of birth limit cross है इसको अपडेट कराने के लिए गाइस, ठीक है। तो आपको जो है इस फॉर्म को भर लेना है, उसके बाद से जाके आपको इनरोलमेंट कराना है। इनरोलमेंट जब कराना है आप लोगों को, वहाँ पे मेन चीज़ ये फोकस करना है, ठीक है, कि आपको self declaration form, birth certificate को जो है एक्सटेंशन फाइल में अपलोड कराना है पीडीएफ बनवा के। उसके बाद से आप जब इनरोलमेंट जो कराएंगे वो फुल स्लिप में होना चाहिए। यानी बहुत सारे जो इनरोलमेंट सेंटर वाले होते हैं, जैसे आ, मतलब आपके एरिया में जो इनरोलमेंट सेंटर होते हैं, तो बहुत सारे लोग जो है अपडेट करते हैं लेकिन उसका आधा स्लिप जो है फाड़ लेते हैं। आपको फुल स्लिप चाहिए, ठीक है, याद रखें। और उसके बाद से जो है आपका डेमोग्राफिक जो है अपडेट हो जाता है। उसके बाद से आप लोग को self declaration form, birth certificate और आधार कार्ड और जो है इनरोलमेंट स्लिप का पीडीएफ बना के आप लोग को जो है U I D A Y को मेल करना है। तो यहाँ पे एक सवाल आता है कि अगर आप जो है दिल्ली से हो या आप यूपी से हो या आप बिहार से हो या आप किसी भी स्टेट से हो, तो हम किस ईमेल पे मेल करना है हमें, मैं ये आप लोगों को बता दें। देखो, मेल उसी पे करना है जहाँ पे आपका रीजनल ऑफिस है। बहुत सारे लोग ऐसा बता रहे हैं वीडियो में, मैंने बहुत सारे लोगों का वीडियो देखता रहता हूँ कि लिमिट क्रॉस को कैसे अपडेट कराएं, लेकिन हमारे यूट्यूब चैनल पे सात सालों से जो है यूट्यूब पे जो है लिमिट क्रॉस के बारे में बताया जाता है, ठीक है। तो आप लोग को बिल्कुल परेशान नहीं होना है। देखो, ज़रूरी नहीं है कि आप अपने रीजनल ऑफिस मेल करो, ठीक है। आ, आपको क्या करना है, यू I D I का जो हेड ईमेल है, आपको यू I D I के साइट पे जाएंगे तो नीचे स्क्रैप करेंगे तो आपको ये मेल दिख जाएगा, इसी मेल पे आपको मेल करना है। आप भले किसी भी स्टेट के हैं। उसके बाद से एक दो घंटे के बाद से जो है आपको एस आर एन नंबर मिल जाता है अगर इस मेल पे आप मेल करते हो तो। तो बहुत सारे लोग गलती करते हैं कि अपने रीजनल ऑफिस जो है मेल करते हैं। आप सबसे बेस्ट है कि आप अपने रीजनल ऑफिस को मेल कीजिए, उसके बाद से जो है अपना एक दो दिन, एक मतलब एक दो दिन के अंदर में, और बहुत सारे लोगों को तीन चार घंटे के अंदर में जो है एस आर एन नंबर मिल जाता है। एस आर एन नंबर लेके आप लोग को स्टेटस चेक कर लेना है कि आपने जो date of birth limit cross update कराने के लिए रिक्वेस्ट डाला है और मेल किया है, तो उस पर जो है आपके डॉक्यूमेंट को जांच किया जाता है और उसके बाद से एस आर एन नंबर प्रोवाइड किया जाता है, ताकि आपको बता सके यू I D I कि आपके डॉक्यूमेंट में क्या प्रॉब्लम है और कैसे अपडेट होगा। इसीलिए जो है आप लोगों को एस आर एन नंबर प्रोवाइड किया जाता है गाइस, ठीक है। तो उसी के तहत में जो है आप लोग को एस आर एन नंबर दिया जाता है। जब आप अपने एस आर एन से स्टेटस चेक करोगे तो उसमें अलग-अलग स्टेटस जो है आप लोग को देखने को मिलेंगे कि आपका ये स्टेटस हो रहा है, आपका वो स्टेटस हो रहा है। जितने लोगों का डेट ऑफ बर्थ लिमिट को जो है अपडेट आ, करने के लिए मेल करते हैं उनका अलग-अलग स्टेटस शो होता है। किसी का ये होता है कि आप जो है एक साल जो है, अगर आपके डेट ऑफ बर्थ एक साल से पहले आपने अपडेट कराया तो आपको एसडीएम साहब से आदेश लेने पड़ेगा, या आपने पहले बर्थ सर्टिफिकेट जो है लगवाया था, लगाया था अपडेट कराने के लिए तो आपको उसको कैंसिल कराना पड़ेगा। और बहुत सारा जो है आ, लोगों का ये होता है कि आप आ, कुछ दिन वेट कर लें, आपका डेट ऑफ बर्थ अपडेट हो जाएगा। तो अगर आपका कोई ऐसा ईमेल आता है तो आप हमें ज़रूर बताएं, ठीक है, और उसके हिसाब से जो है आप अपना प्रोसेस कर सकते हो। अगर आपका बर्थ सर्टिफिकेट कैंसिल का आता है तो कैंसिल कराइए, ठीक है, या आपको एसडीएम से अप्रूवल लेकर बर्थ सर्टिफिकेट बनवाने के लिए बोला जा रहा है तो आप जो है उसको बनवा लीजिए। उसके बाद से जो है फिर इनरोलमेंट आप कराइए, फिर आप रीजनल ऑफिस को भेजना पड़ेगा गाइस, ठीक। ये तो हो गया आपका नॉर्मल वाला। अब मैं आप लोग को बता देता हूँ अर्जेंट वाला। जिन भाई लोग को अर्जेंट है, जैसे ज्वाइनिंग करना है आर्मी में, या अभी जो है बिहार में टीचर का आ, आ, जो जॉब आ, मतलब में वैकेंसी है, वहाँ पे बहुत सारे लोगों का आधार कार्ड में कुछ और है और डेटा मतलब उनके डॉक्यूमेंट में कुछ और है डीओबी, तो उसको अपडेट कराने के लिए, या आपको पीएफ दो साल चार सालों का फंसा हुआ है लेकिन आपका लिमिट क्रॉस हो गया है, ठीक है, तो आपको अपडेट कराना है, या आपको किसी भी काम के लिए जो है आपका आधार कार्ड जरूरी है अपडेट कराना, ठीक है, तो आप हमसे संपर्क कर सकते हैं गाइस। उसके लिए मैं डॉक्यूमेंट आपको बता देता हूं कि आपका सबसे पहले जो है रिजेक्ट स्लिप हो तो बेटर है, तीन महीने के अंदर में आपका रिजेक्ट स्लिप होना चाहिए, ठीक है, और वो रिजेक्ट स्लिप जो रहेगा वो डेमोग्राफिक होना चाहिए और हाफ स्लिप नहीं होना चाहिए, फुल स्लिप होना चाहिए, डेमोग्राफिक फुल स्लिप, ठीक है। और उसके बाद से जो है आपका आधार कार्ड, उसके बाद से जो है आपका बर्थ सर्टिफिकेट, ठीक है, और इनरोलमेंट स्लिप, ठीक है, Aadhaar card, enrolment slip, birth certificate का तीन का स्लिप, ठीक है, और जो है आपका पीडीएफ बना के अच्छे से 300 जो है केबी में आपको उसको एचडी क्वालिटी में स्कैन करा के कंप्यूटर जो प्रिंटर होता है उससे आप लोगों को पीडीएफ बना के हमें WhatsApp पे भेजना है, ठीक है। WhatsApp पे भेजने से पहले गाइज मैं आप लोगों को बता दूं कि इसका पेमेंट कितना लगता है। देखो ये पेमेंट जो है आप लोगों को WhatsApp पे बताया जाएगा और जो भी पेमेंट आपको बताया जाएगा, अगर आपको डेट ऑफ बर्थ को अपडेट कराना है तो आपको पहले पेमेंट और डॉक्यूमेंट जो है जमा करना पड़ेगा, तभी आप लोग का डेट ऑफ बर्थ जो है अपडेट कराया जाएगा, नहीं तो नहीं कराया जाएगा गाइस, ठीक है। बहुत सारे लोग ऐसे इंक्वायरी के लिए बोलते हैं कि सर हमारा करा दो, हम काम के बाद दे देंगे, हमारा ये प्रॉब्लम है, हमारा वो प्रॉब्लम है। देखो अगर आपको प्रॉब्लम है, पैसों की दिक्कत है, तो आप रीजनल ऑफिस विजिट करो, ठीक है। वहाँ अपना डॉक्यूमेंट एकदम आपका सही होना चाहिए, ठीक है। आपको पहले जैसे पहले आप बर्थ सर्टिफिकेट से ना अपडेट कराए हो, ठीक है, बाकी सारा अगर अब डन होता है तो आप रीजनल ऑफिस जाओ, विजिट करो और वहाँ पे जो है अपना इनरोलमेंट वगैरह करके डॉक्यूमेंट जमा करके आओ। नब्बे दिनों का समय होता है आपका, दो महीने में भी अपडेट हो सकता है या आपका तीन महीने में भी अपडेट हो सकता है, ठीक है। तो आप वहाँ पे जाके करा सकते हो। लेकिन हमारे पास जो है सिर्फ डॉक्यूमेंट से ही आ, मतलब पेमेंट्स के साथ ही जो है डॉक्यूमेंट आपको भेजने पे डाटा लगाया जाएगा, ठीक है। तो आप लोग को परेशान नहीं होना है भाई, आप लोगों का ज़्यादा अर्जेंट है तो आप जो है हमसे डॉक्यूमेंट भेज के हम हमारे पास और अपना पेमेंट, ठीक है, अपडेट करा सकते हैं। या आप अगर नियर बाई कहीं से हैं तो आप हमसे पूछ के, आप हमसे मिल के हमारे ऑफिस पे आके जो है डेट ऑफ बर्थ को आसानी से डॉक्यूमेंट जमा करके जो है अपना डेट ऑफ बर्थ को अपडेट करा सकते हैं गाइस, ठीक है। तो ये प्रोसेस है और आपका भले नेम हो, डीओबी हो, जेंडर हो, ये कोई भी हो, ये अपडेट करा दिया जाएगा, ठीक है। सात से बारह दिन लगेंगे, उसमें आप लोगों का डेट ऑफ बर्थ अपडेट करा दिया जाएगा। अभी काम हो रहा है, ठीक है, फास्ट, क्या पता आगे जाके बंद हो जाए, तो अभी आपका मौका है कि आप डेट ऑफ बर्थ को अपडेट करा लें, क्योंकि देखो विश्वास करोगे तो आपका काम हो सकता है, ठीक है। बहुत सारे लोग बोलते हैं कि सर हमने यहाँ पे किया था लेकिन उसने बंदे ने नहीं किया, हमने यहाँ पे दिया था उसने अभी तक नहीं किया, तो ये मायने नहीं रखता है। देखो काम मायने रखता है कि आपका काम कौन करता है, ठीक है। तो बहुत सारे लोगों का अपडेट हो गया है, ठीक है। मैंने नेक्स्ट वीडियो जो बनाया था तब जो डाटा लगवाया था उनका अपडेट हो गया है। अब आपकी बारी है, अपना डाटा भेजिए और डेट ऑफ बर्थ को जो है आसानी से अपडेट करा लीजिएगा, ठीक है। तो चलिए वीडियो में मिलते हैं, नेक्स्ट वीडियो में मिलते हैं, तब तक के लिए भाई को दीजिए इजाज़त। अगर आपको किसी भी टॉपिक पे वीडियो चाहिए आधार से जुड़े, ठीक है, तो आप लोग जरूर हमको बताइएगा, मैं आप उस पर वीडियो लेके आ जाऊंगा गाइस, ठीक है।